pixel exprience का एक लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे आ चुका है हमारे रेडमी के Note 10 Pro और Pro Max device के लिए। और यहाँ पे पहले के जो थोड़े बहुत इशूज़ थे उसे फिक्स करा गया है। तो आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करना है कि परफॉर्मेंस कैसा है, करने लायक है या नहीं, या कुछ कमियाँ स्टील देखने को मिलती है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, Subscribe और शेयर जरूर करना। यहाँ पे आप देख सकते हो android 13 आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे अगस्त 5 का सिक्योरिटी पैच है और के ई डब्ल्यू एल का कर्नल यहाँ पे यूज करा गया है। जहाँ पे ऑफिशियल अपडेट है प्लस एडिशन का, जिसका 23 यहाँ पे नंबर दिखाई देता है और यहाँ पे 27 वगैरह। बैक आने के बाद एंड्रॉयड आपको 14 वाले एनिमेशन देखने को मिलते हैं जेस्चर से रिलेटेड। यहाँ पे आपको दिखाई देता है जेस्चर, जहाँ पे वही keep tap to start, open camera, nav bar, one handed power button, screenshot वगैरह मिल जाते हैं। अनदर सिमिलर बटन यहाँ पे भी सेम देखने को मिलते हैं, जो कि शुरू से और लंबे टाइम से सिमिलर ही रहा है, जो कि system nav bar, parcel screenshot वगैरह और बाकी अदर। स्टेटस बार में नेटवर्क ट्रैफिक, यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर और बाकी अदर ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। ये है अपडेटर, जहाँ से आप अपडेटर में चेक कर सकते हो कि अपडेट अवेलेबल है या नहीं, और यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम भी मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको मल्टी यूजर अकाउंट, रीसेट का ऑप्शन और साथ साथ सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और डिवाइस इनक्रिप्टेड आपको मिल जाता है। जहाँ पे हम बात करें तो इनहेंस प्राइवेसी और स्क्रैम्बल लेआउट भी मिलेगा। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट रिस्पॉन्स आप देख सकते हो किस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई देता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अटकता हुआ एनिमेशन बीच में आके फिर से ओपन हो जाता है, तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स दिखाई देगा। वहीं पे फेस अनलॉकिंग की बात करें तो फेस अनलॉक हमारा यहाँ पे काम कर रहा है। अभी मैं हेडफोन डाल रखा हूँ, इसकी वजह से थोड़ा टाइम ले रहा है, बट हाँ वर्किंग है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अनदर वॉलपेपर स्टाइल में सेम वही लुक आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पे शॉर्टकट ऐड है, ग्रिड के ऑप्शन है और पिक्सल के सारे वॉलपेपर कलेक्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अनदर साउंड के प्रोफाइल पे मी साउंड मिलता है और ये मुझे अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे आपका ऑडियो काफ़ी बेटर हो जाएगा इसके वजह से। साथ साथ यहाँ पे बैटरी के अंदर आपको ऑप्टिमाइज का ऑप्शन मिल जाता है, यानी परफॉर्मेंस को आप बूस्ट कर सकते हो इसकी हेल्प से। और बैटरी का रियली में मुझे काफ़ी पसंद भी आया है। बाकी नोटिफिकेशन ऐप्स सिमिलर हैं और डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वही नॉर्मल शेड्यूल का ऑप्शन और लाइव डिस्प्ले में रीडिंग मोड, कलर और पिक्चर वगैरह के भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जहाँ पे कलर वगैरह बूस्ट आप चाहो तो कर सकते हो। और यहाँ पे नॉर्मल, बूस्टेड और अडप्टिव भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत सारे लोगों को कहते हैं ना कस्टमर में कलर अच्छे नहीं लगते, तो आप यहाँ से अरेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। बाकी यहाँ पे आपको tap to wake up, sleep wake on plug और एंटी फ्लिकर भी देखने को मिलता है, जो कि बहुत सारे लोगों को इसकी ज़रूरत होती है, नीड होती है, तो आपके काम आने वाला है। बाकी यहाँ पे सिमिलर वही कस्टमाइजेशन और स्मूथनेस तो भाई रियली में काफ़ी अच्छा लगता है। वहीं पे रही बात ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग की, तो भाई ये आपका रिस्पॉन्स काफ़ी सही देखने को मिल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और रिसेंट पे हर एक टैब पे हैप्टिक फील होता है, जो कि ये अच्छा लगा मुझे। और रही बात यहाँ पे चेंज लॉक क्या है, तो चेंज लॉक में ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करा गया, जैसे कि आप देखोगे पिक्सल के साइड के ऊपर, तो यहाँ पे आप देखो कि जो प्लस एडिशन है इसमें 1000 प्लस लोगों ने Download कर लिया है ऑलरेडी, जहाँ पे इसका फाइल साइज आपको करीब करीब डेढ़ जी बी के आसपास दिखाई देगा।
और चेंज लॉग में दो चेंज लॉग लाइन मेंशन है, एक आपका नॉर्मल बिल्ड के लिए है और एक प्लस बिल्ड के लिए, और मैं प्लस यूज़ कर रहा हूँ। तो नॉर्मल में सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का प्रॉब्लम था और यहाँ पे प्लस वाले में ए से रिलेटेड था, तो ये दोनों को फिक्स कर दिया गया और आप देखो कि दोनों में सेम चेंज लॉग दिखाई देता है। और यहाँ पे नॉर्मल वाले को तो बहुत कम लोग ही डाउनलोड करते हैं, बस सारे प्लस के पीछे जाते हैं। तो इस तरीके से ये चीज़ें आपको दिखाई देती है इंप्रूव्ड एंड फिक्स। और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे जो कैमरा है वो आपको नॉर्मल मिलता है। मैंने यहाँ पे जी कैम डाल रखा है जिसका आउटपुट काफ़ी सही रहता है और मैंने पहले भी आपको जी कैम की वीडियो दे रखी है। तो ये नॉर्मल सा कैमरा है और आप देखो यहाँ पे प्रोटेक्टेड बाय एंड्रॉयड भी लिखा हुआ आ जाता है। तो इससे अच्छा आप जी कैम यूज कर लो तो आपको बेटर रिजल्ट मिल जाएंगे। और रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट और बाकी अदर, तो उसके ऊपर नज़र डालते हैं। तो बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे इतने ही एप्लीकेशन मिलते हैं, बाकी आप जरूरत की चीज़ें अलग से डाल सकते हो। प्लस में यहाँ पे आपको दिखाई देता है अनटू टू स्कोर जो कि 42 का काफ़ी सही लगा। वहीं पे गीकबेंच भी काफ़ी अच्छा है, बाकी नॉर्मल Custom ROM के कंपेरिजन में दोनों यहाँ पे मुझे इंप्रूव्ड लगे हैं, क्योंकि ये मैक्सिमम rom में 40, 41 या फिर आपका 30, 37 वगैरह के आसपास रहता है, जबकि यहाँ पे भी सेम वही आपका मल्टी 17, 16 रहता है, बट ये 18 के आसपास गया है। और 100 पे डालने के बाद नॉर्मल थ्रोटलिंग काफ़ी सही लगा जो कि एक लाख संतानवे हज़ार मैक्स और साथ साथ यहाँ पे मिनिमम एक लाख अंठावन हज़ार है और ये पसंद आया। लेकिन उसके बाद जैसे मैं इसका प्रोफाइल यूज़ करता हूँ तो आप देखो यहाँ पे नो सीपीयू थ्रोटल डिटेक्ट हुआ है, प्लस में एक लाख छिहत्तर हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख अड़सठ हज़ार है, यानी मैक्स को थोड़ा नीचे लेके आया है और मिनिमम को थोड़ा ऊपर, और एक बैलेंस रिजल्ट आपको यहाँ पे दिखाई देता है और ये मुझे सही भी लगा। वहीं पे आपका डिवाइस सर्टिफाइड है तो बैंकिंग ऐप में दिक्कत नहीं आने वाला। प्लस में एल वन का आपको सपोर्ट भी देखने को मिलता है। और फोटो स्टोरेज तो भाई आपको अनलॉक मिलेगा ही क्योंकि pixel rom है, तो जितना चाहो उतना अपलोड कर सकते हो। और बैटरी ड्रॉप 44 के बाद मॉर्निंग में 44 ही रहता है, जहाँ पे आप देखो कि नाइन आवर्स थर्टीन मिनट का यहाँ पे स्टैंड बाय टाइमिंग है, जहाँ पे जीरो परसेंट बैटरी ड्रॉप है और सिम कार्ड भी हमारा डला हुआ है। तो ये मुझे एक काफ़ी अच्छी चीज़ लगी कि यहाँ पे बैटरी आपका काफ़ी इंप्रूव्ड है, चार्जिंग स्पीड भी सही है और कैमरा वगैरह भी काफ़ी अच्छा है। और ये rom मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी होने वाला है। अगर आपको लो कस्टमाइजेशन एंड पिक्सल टाइप का स्टेबिलिटी वगैरह चाहिए तो ये rom आपको काफ़ी सही लगेगा। लेकिन रही बात डालनी कैसे है, तो ऑरेंज फॉक्स का यूज करते हुए लेटेस्ट वाला इसे फ्लैश करो, फॉर्मेट एंड रिबूट कर लो और सेटअप करके आप यूज कर पाओगे। और फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो flashing Guide से रिलेटेड एक डेडिकेटेड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे चेक करके मेथड को आप फॉलो कर लेना, जो कि एक शॉर्ट वीडियो है, शॉर्ट इन्फॉर्मेशन, और एक डिटेल्ड वीडियो है, डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो जो आपको सही लगे वो गाइड वीडियो देखो और इसे इंस्टॉल कर लो, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और आपसे रिक्वेस्ट इतना ही है, लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ही ना भूलें।